Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम DC MACHINE का लेक्चर नंबर 6 डिस्कस करेंगे। इसमें हम DC MACHINE के पार्ट डिस्कस कर रहे हैं। तो फील्ड सिस्टम, आर्मेचर, कम्यूटेटर ये हम डिस्कस कर चुके हैं। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं पार्ट वो है BRUSH & BRUSH GEAR. तो ये नेक्स्ट जो चौथा पार्ट है वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इन चार पार्ट्स के अलावा भी कुछ पार्ट्स होते हैं, वो हम आगे लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा BRUSH & BRUSH GEAR. तो पहली बात तो हम बात करें अगर, तो इस मशीन में जो आर्मेचर होता है और कम्यूटेटर होता है वो दोनों चूंकि सेम शाफ्ट पर लगे रहते हैं, इसी वजह से दोनों रोटेटिंग पार्ट होते हैं। तो आर्मेचर भी रोटेट करता मशीन में, कम्यूटेटर भी रोटेट करता, परंतु ब्रश, BRUSH MACHINE का स्टेशनरी पार्ट होता है। ब्रश कैसा होता? पहली बात, ब्रश स्टेशनरी पार्ट होता, स्थिर पार्ट होता, ये घूमने वाला पार्ट नहीं होता। तो पहली बात तो यह है कि जो हम ब्रश पढ़ने जा रहे हैं, ब्रश जो है वो स्टेशनरी पार्ट होता है, स्टेशनरी पार्ट यानी कि स्थिर पार्ट होता है ये। और खास बात यह है ये रेस्ट करता है, रेस्ट आराम कहाँ करता है? ये कम्यूटेटर्स की सरफेस पर। आप देख रहे होंगे कि ये कहाँ लगा रहता, कम्यूटेटर की सरफेस पर ये रेस्ट करता। तो ये पार्ट है, आप ध्यान से देखें तो ये मशीन का फील्ड सिस्टम है, ये आर्मेचर है, ये कम्यूटेटर है, और ब्रश कहाँ रेस्ट करता है? ये कम्यूटेटर की सरफेस पर रेस्ट करता है। तो ब्रश जो है वो मशीन का स्टेशनरी पार्ट होता है, यानी कि स्थिर भाग होता है, ये नहीं घूमता। स्टेशनरी का मतलब स्थिर, ये स्थिर भाग होता है, ये घूमता नहीं है, और ये रेस्ट करता है ऑन सरफेस, सरफेस यानी कि सतह पर, ऑफ कम्यूटेटर, कम्यूटेटर की सरफेस पर ये रेस्ट करता है। तो ब्रश के बारे में पहली इंपॉर्टेंट बात आपको पता चली कि ब्रश जो है स्टेशनरी पार्ट होता, रुका हुआ पार्ट होता, ये घूमता नहीं है और ये कम्यूटेटर की सरफेस पर रेस्ट करता है, है ना। दूसरी बात अगर हम बात करते हैं कि जो ब्रश होता है इसका फंक्शन क्या होता, काम क्या करता है ब्रश।
तो अगर हम कम्यूटेटर का फंक्शन देखें तो कम्यूटेटर सॉरी ब्रश का फंक्शन अगर हम देखें तो ब्रश का फंक्शन होता है कि कम्यूटेटर से करंट को कलेक्ट करके उसे एक्सटर्नल स्टेशनरी सर्किट को प्रोवाइड करना, देना। तो ये क्या करता है, ये कम्यूटेटर से करंट को कलेक्ट करता है और उसे एक्सटर्नल स्टेशनरी सर्किट को प्रोवाइड करता है, है ना। तो इसका पहला फंक्शन अगर हम देखते हैं कि इसका फंक्शन क्या होता है, काम क्या होता है इसका, यानी कि तो ब्रश का फंक्शन होता है to collect, to collect the current from commutator, to collect the current from commutator, commutator to external, current को कलेक्ट करके to provide, to collect the current from commutator to provide external यानी कि बाहरी स्टेशनरी सर्किट। एक्चुअली जो बाहरी सर्किट होते हैं जहां हमें करंट को लेना होता है वो भी स्टेशनरी सर्किट होते हैं, स्थिर सर्किट होते हैं, और ये ब्रश भी स्टेशनरी होता है। तो ये क्या करता है, कम्यूटेटर जो कि रोटेटिंग पार्ट होता है उससे करंट को कलेक्ट करता है और उसे एक्सटर्नल बाहरी स्टेशनरी सर्किट को प्रदान करता है। हम्म? एक्चुअली होता क्या है, हमने बताया था कि जब हम आर्मेचर को घुमाते हैं यानी कि शाफ्ट को घुमाते हैं सबसे पहले प्राइम मूवर की हेल्प से। जब प्राइम मूवर के रूप में बताया था मैंने डीजल इंजन, पेट्रोल इंजन या कोई इलेक्ट्रिक मूवर यूज करते हैं, जब हम शाफ्ट को घुमाते हैं तो आर्मेचर घूमता है। आर्मेचर कहाँ घूमता? मैग्नेटिक फील्ड में। तो ये मैग्नेटिक फील्ड में जब घूमता है तो आर्मेचर में से गुजरने वाला फ्लक्स चेंज होता है, जिसके कारण आर्मेचर में rate of change of flux के प्रोपोर्शन यानी कि फ्लक्स परिवर्तन की दर के बराबर एक ईएमएफ इंड्यूस होता है फैराडे के नियम से, जो कि अल्टरनेटिंग नेचर का होता है ना। इसी वजह से हमें चाहिए होता है डीसी नेचर, क्योंकि हम DC MACHINE पढ़ते हैं, हम डीसी जनरेटर पढ़ते हैं, हम डीसी चाहते हैं, तो इसलिए कम्यूटेटर द्वारा एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता, कन्वर्जन का काम करता कम्यूटेटर। अब उस डीसी को कलेक्ट करके बाहरी सर्किट में प्रदान करने का काम कौन करता? ब्रशेज। यानी कि ब्रशेज जो होते हैं वो आपके एक्सटर्नल सर्किट को डीसी देने का काम करते हैं, बाहरी सर्किट को डीसी देने का काम करते हैं। तो पहला फंक्शन होता है इसका to collect the current from commutator, यानी कम्यूटेटर से डीसी लेकर बाहरी स्टेशनरी सर्किट को डीसी देना, ये इसका पहला फंक्शन होता है। दूसरी बात यह है कि ब्रश का दूसरा फंक्शन एक ये भी रहता है कि इसका फंक्शन ये भी रहता है कि ये वाइंडिंग को पैरेलल सर्किट में डिवाइड करने का भी काम करता है। तो ब्रशेज जो है वो ये भी काम करते हैं कि फंक्शन ऑफ ब्रश ये भी रहता है, फंक्शन ऑफ ब्रश, ब्रश का फंक्शन ये भी रहता है इज टू डिवाइड, यानी कि बांट देना, divide the windings in parallel path या पैरेलल सर्किट, पैरेलल पाथ या पैरेलल सर्किट में वाइंडिंग्स को डिवाइड करने का काम भी ये करता है, पैरेलल सर्किट और पाथ, है ना। तो इसके दो फंक्शन हैं, हैं? ब्रश के अगर आपसे कोई फंक्शन पूछे कि इसका काम है कम्यूटेटर से करंट का कलेक्ट करके एक्सटर्नल सर्किट को प्रोवाइड करना। इसके अलावा ब्रश का फंक्शन है वाइंडिंग को, जो आर्मेचर में वाइंडिंग है उसे पैरेलल सर्किट या पैरेलल पाथ में डिवाइड करना, है ना। तो ये दो फंक्शन रहते हैं। जैसे हम जानते हैं कि आर्मेचर में दो वाइंडिंग होती है, एक लैप वाइंडिंग, एक वेव वाइंडिंग। तो जो लैप वाइंडिंग होती है, कौन सी वाइंडिंग? लैप वाइंडिंग। तो लैप वाइंडिंग के लिए, लैप वाइंडिंग के लिए जो पैरेलल पाथ होते हैं, number of parallel path, number of parallel paths, इनको रिप्रेजेंट करते हैं ए से। पैरेलल पाथ्स को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ए से। तो इसमें पैरेलल पाथ जो होते हैं लैप वाइंडिंग के लिए वो होते हैं पोल्स की संख्या के इक्वल, है ना। तो इसमें अगर आपका लैप वाइंडिंग है आर्मेचर में तो ये ब्रशेज जो होते हैं वो कितने पैरेलल पाथ में डिवाइड करते हैं, जितने पोल्स होते हैं उतने ही पैरेलल पाथ में ये वाइंडिंग्स को डिवाइड कर देते हैं। जबकि अगर वेव वाइंडिंग यूज की जाती है तो वेव वाइंडिंग के लिए, वेव वाइंडिंग के लिए क्या करते हैं कि number of parallel path, number of parallel path को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, तो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ जो होते हैं वो ऑलवेज टू होते हैं। यानी कि जो ब्रशेज होते हैं अगर वेव वाइंडिंग की, की जाती है आर्मेचर में तो जो ब्रशेज होते हैं वो वाइंडिंग को केवल दो पैरेलल सर्किट में या दो पैरेलल पाथ में डिवाइड करते हैं, है ना।
तो आपको समझ में आ गया कि भाई ये दो काम करते हैं, करंट को कलेक्ट करके कम्यूटेटर से बाहरी सर्किट को प्रदान करना और वाइंडिंग को पैरेलल सर्किट में या पैरेलल पाथ में डिवाइड करना, है ना। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसमें मटेरियल की कि ब्रश जो होते हैं वो किससे बनाए जाते हैं। मैं बता दूं थोड़ा ब्रश के बारे में अगर हम बात करते हैं तो जो ब्रश होते हैं उनके साथ स्प्रिंग भी लगा रहता है ना। और ये ब्रश कहाँ लगे रहते हैं अगर हम बात करते हैं, थोड़ा सा ये भी आपको पता होना चाहिए कि ब्रश कहाँ लगे रहते हैं। ब्रश जो होते हैं वो आपके ब्रश होल्डर में लगे रहते हैं। किस में लगे रहते हैं ब्रश? ब्रश को एक बॉक्स टाइप के ब्रश होल्डर में लगाया जाता है। तो brushes, brushes are fitted in box type. ज़्यादातर एक्चुअली ब्रश होल्डर कई प्रकार के होते हैं, लेकिन ज़्यादातर बॉक्स टाइप के ब्रश होल्डर यूज किए जाते हैं। तो brushes are fitted in box type brush holder, box type के ब्रश होल्डर में ये फिट रहते हैं, है ना। दूसरी बात यह है कि इनमें ब्रशेज में स्प्रिंग भी लगा रहता है। जैसे ये आपका मान लिया कम्यूटेटर सरफेस है, ये है आपका मान लिया कम्यूटेटर। कम्यूटेटर हम जानते हैं रिंग होता, स्प्लिट रिंग होता, टूटा हुआ रिंग होता है। तो ये आपका मान लिया कम्यूटेटर है। कम्यूटेटर सेगमेंटेड होता, टुकड़ों के रूप में होता। बीच में हम जानते हैं इन सेगमेंट्स के कॉपर का बना होता, हार्ड ड्रान कॉपर का। तो ये जो कॉपर सेगमेंट होते हैं, हैं तो यहाँ पर जैसे ये मान लिया ब्रश लगा हुआ होता है इस तरह से, ये ब्रश है। तो खास बात ये जो ब्रश होते हैं इनके साथ स्प्रिंग भी लगा रहता है। क्या लगा रहता है? स्प्रिंग। तो ये आपके जो कार्बन के ब्रश होते हैं, इस तरह से हम थोड़ा देख लेते हैं थोड़ा सा कि ये जैसा हमारा कम्यूटेटर सरफेस है, तो यहाँ पर ऐसे ये ब्रश इस तरह से लगे होते हैं, इस तरह से। तो जो ब्रशेज होते हैं वो रेक्टेंगुलर फॉर्म में होते हैं। कौन सी फॉर्म में बने होते हैं? रेक्टेंगुलर फॉर्म। तो ब्रशेज जो होते हैं रेक्टेंगुलर होते हैं ज़्यादातर, रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर शेप के ये होते हैं। ब्रशेज जो होते हैं ज़्यादातर रेक्टेंगुलर शेप के बने होते हैं। और इसमें खास बात ये होती है कि इनके साथ स्प्रिंग भी लगा रहता है। स्प्रिंग जो लगा रहता है इनके साथ वो किस लिए होता है?
स्प्रिंग भी लगा रहता। स्प्रिंग का यूज, स्प्रिंग का यूज ब्रश के, ये ब्रश है जैसा हमारा, ये हमारा मान लिया कम्यूटेटर सरफेस है, कम्यूटेटर सरफेस, तो स्प्रिंग का यूज ब्रश को कम्यूटेटर सरफेस पर प्रेस करने के लिए किया जाता है, है ना। तो ये जैसे हमारा ब्रश है, तो ब्रश को कम्यूटेटर सरफेस पर प्रेस करने के लिए, दबाने के लिए, है ना, उसके टेंशन को एडजस्ट करने के लिए, है ना, यानी कि इसे दबाने के लिए, प्रेस करने के लिए ब्रश का यूज किया जाता है, है ना। इसके अलावा इसके टेंशन को एडजस्टमेंट करने के लिए एक लीवर भी इसमें लगा रहता है, है ना। तो एक बात और समझ में आ गई आपको कि ब्रश जो होते हैं वो कहाँ फिट रहते हैं, ब्रश होल्डर में फिट रहते हैं, और जो कि बॉक्स टाइप के ब्रश होल्डर होते हैं, ज़्यादातर बॉक्स टाइप के ब्रश होल्डर यूज़ किए जाते हैं। ब्रश जो है रेक्टेंगुलर शेप के होते हैं, आयताकार शेप के होते हैं, और इनमें एक स्प्रिंग भी लगा रहता। वो स्प्रिंग क्यों लगा रहता? इनके, इनको प्रेस करने के लिए, यानी कि अगर आप इसे ऐसे उठाएंगे ब्रश को तो ऊपर उठ जाता है स्प्रिंग के हेल्प से, और आप जैसे ही छोड़ेंगे तो ये वापस इसका इसी पर जाकर प्रेस हो जाता कम्यूटेटर सरफेस पर। इसके अलावा इसमें एक लीवर लगा रहता, वो इसके टेंशन को एडजस्टमेंट के लिए होता है ना। तो ये जो पार्ट साथ में लगा रहता ब्रश के, जैसे स्प्रिंग, लीवर है, होल्डर, ये सब कहलाता BRUSH GEAR. क्या कहलाता है ये? BRUSH GEAR. तो ब्रश के साथ एक सिस्टम और भी लगा रहता जिसमें स्प्रिंग, लीवर, होल्डर, ये सब चीजें होते हैं, तो वो सारा पार्ट कहलाता BRUSH GEAR. दूसरी बात, अब इंपॉर्टेंट बात जो इसमें रहती है, सबसे ज्यादा जो पूछा जाता कि ये मटेरियल इसके लिए क्या यूज होता, तो मैं बता दूं आपको कि जो ब्रशेज होते हैं वो जनरली सॉफ्ट मटेरियल से बनाए जाते हैं, है ना। ब्रशेज को कैसे बनाया जाता? जनरली सॉफ्ट मटेरियल से बनाए जाते हैं ब्रशेज को हमेशा। तो ब्रशेज हमेशा सॉफ्ट, सॉफ्ट मटेरियल का यूज करके बनाए जाते हैं, ठीक है। जैसे सॉफ्ट मटेरियल कौन से, जैसे कि कार्बन। तो ब्रशेज जनरली कार्बन से बनाए जाते हैं, है ना। कार्बन से ब्रशेज को बनाए जाने का रीजन क्या है? तो कार्बन से ब्रशेज को बनाए, कार्बन ब्रशेज को बनाए जाने का रीजन कई हैं, यानी कि मैं यूं कहना चाहता हूं कि ब्रशेज हमेशा जनरली कार्बन के बनाए जाते हैं। कॉपर के ब्रशेज के बजाय हम ब्रशेज किसके यूज करते हैं? कार्बन। तो कार्बन ब्रशेज अधिकतर यूज किए जाते हैं, है ना, रेदर देन rather than copper brushes. तो कॉपर ब्रश के बजाय हम क्या यूज़ करते हैं ज़्यादातर? हम यूज़ करते हैं कार्बन ब्रशेज। तो कार्बन ब्रशेज को यूज़ करने का कॉपर ब्रशेज के बजाय क्या कारण होता? तो इसके कई फायदे हमें मिलते हैं, कई सारे एडवांटेज है, कई सारे रीजन है इसके। वो क्या-क्या रीजन है? जैसे सबसे पहली बात कि जो कार्बन होता वो उसमें एडवांटेज हमें ये मिलते हैं। एडवांटेज अगर हम देखें कार्बन ब्रशेज के, advantages of carbon brush, carbon brush के अगर हम एडवांटेजेस देखें तो पहला एडवांटेज वो ये होता है कि जो कार्बन ब्रश होते हैं इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई रहता, हाई मेल्टिंग पॉइंट, यानी कि मेल्टिंग पॉइंट का मतलब गलनांक बिंदु, गलने का बिंदु। तो इनका जो गलनांक बिंदु होता कार्बन ब्रशेज का वो कॉपर के रेस्पेक्ट में अधिक होता है ना, यानी कि इनका मेल्टिंग पॉइंट जो होता वो लगभग होता है 3600 डिग्री सेंटीग्रेड तक, लगभग 3600 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास इनका मेल्टिंग पॉइंट होता है, है ना। तो इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है ना। जबकि जो कॉपर होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट अगर देखते हैं तो कॉपर का मेल्टिंग पॉइंट ओनली लगभग 1100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है ना। कितना होता लगभग 1100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इनका मेल्टिंग पॉइंट अगर हम देखें तो कार्बन ब्रशेज का मेल्टिंग पॉइंट कॉपर ब्रशेज के रेस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा होता है। जिससे होता क्या है कि एक्चुअली जब हम, जब हमारा कम्यूटेटर जो होता है वो घूमता है, है ना, कम्यूटेटर जब घूमता है तो कार्बन ब्रशेज और कम्यूटेटर के बीच में स्पार्किंग प्रोड्यूस होती है, है? क्या प्रोड्यूस होती है? स्पार्किंग। तो जब कम्यूटेटर घूमता है और ब्रशेज स्टेशनरी रहता तो इनके बीच में क्या हो जाती है? स्पार्किंग प्रोड्यूस होती है, जिससे टेम्परेचर जो होता वो आपका कुछ बढ़ जाता, टेम्परेचर क्या होता? बढ़ जाता है ना। तो इनके बीच में स्पार्किंग की वजह से टेम्परेचर बढ़ जाता, गर्म हो जाते हैं ब्रशेज। लेकिन चूंकि इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत अधिक होता तो इसी वजह से ये मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होने की वजह से इनका है ना 3600 डिग्री सेंटीग्रेड ये मेल्ट नहीं होते हाई टेम्परेचर पर भी, ठीक है। तो मैंने बताया कि जब कम्यूटेटर घूमता है, ब्रशेज स्टेशनरी रहते हैं, इनके बीच में स्पार्किंग प्रोड्यूस हो जाती है और उस स्पार्किंग से जो ब्रशेज होते हैं वो मेल्ट हो सकते हैं। तो अगर हम, अगर हम कॉपर ब्रशेज के बजाय कार्बन ब्रश यूज़ करेंगे तो इनका मेल्टिंग पॉइंट चूंकि ज़्यादा रहता, इसी वजह से ये मेल्ट नहीं होते हाई टेम्परेचर पर भी, है ना। दूसरा एडवांटेज अगर हम देखें इसमें, दूसरा एडवांटेज अगर हम देखते हैं इसमें तो जो कॉपर ब्रशेज होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं, दूसरा एडवांटेज अगर हम देखें कॉपर ब्रशेज का क्या एडवांटेज है कि सॉफ्ट होते हैं, सॉफ्ट देन या कंपेयर देन कॉपर, सॉफ्ट होते हैं कंपेयर देन कॉपर। कॉपर के अपेक्षा ये सॉफ्ट होते हैं, है ना। कॉपर के अपेक्षा ये क्या होते हैं, सॉफ्ट। तो अगर हम कॉपर के ब्रश यूज़ करें तो उसके बजाय अगर हम कार्बन ब्रश यूज़ करते हैं तो सॉफ्ट रहते हैं। सॉफ्ट रहने से क्या होता, सॉफ्ट रहने से ये होता कि ये कम्यूटेटर सरफेस को घिसते नहीं है, है ना। एक्चुअली अगर हम मान लिया ब्रशेज हार्ड होते, कम्यूटेटर सॉफ्ट होता, तो फिर उस कंडीशन में ब्रशेज कम्यूटेटर सरफेस को घिसते, जिसके कारण हमारी मोटर खराब हो जाती है, है ना। तो हम क्या पसंद करते हैं कि ब्रशेज को कम्यूटेटर की अपेक्षा सॉफ्ट बनाए जाते हैं। Brushes hard drawn copper segment से बने हुए, जबकि ब्रशेज सॉफ्ट मटेरियल कार्बन से बने होते हैं, जिसकी वजह से ब्रशेज खुद घिसते हैं लेकिन कम्यूटेटर सरफेस को नहीं घिसते। तो ब्रशेज हम बार बार चेंज करते रहते हैं, जैसे बार बार, है ना, ब्रशेज इतना महंगे नहीं होते, लेकिन अगर कम्यूटेटर खराब हो जाता तो मोटर खराब हो जाती है। तो इसी वजह से हम क्या चाहते हैं कि हमारे जो ब्रशेज हैं वो चाहे आपके घिस जाएं, लेकिन क्या ना घिसे, हैं, कम कम्यूटेटर ना घिसे। तो इसी वजह से इनको सॉफ्ट मटेरियल से बनाया जाता। तो कम्यूटेटर की अपेक्षा ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, जिसकी वजह से जो इनके बीच में चूंकि कम्यूटेटर घूमता है, ब्रशेज स्थिर रहते हैं, तो इनके बीच में फ्रिक्शन होता है, तो फ्रिक्शन जो है उसकी वजह से ब्रशेज कम्यूटेटर सरफेस को नहीं घिस पाते, क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं कॉपर के रेस्पेक्ट में। तो कॉपर ब्रशेज के बजाय हम का जो कार्बन ब्रशेज यूज़ करते हैं वो इसी वजह से, ताकि अगर हम कॉपर के ब्रश यूज़ करेंगे तो उसे घिस सकता, लेकिन कार्बन जो है वो कम घिसता क्योंकि सॉफ्ट मटेरियल होता। इसके अलावा इसके अलावा अगर हम देखते हैं इसमें तो ये कार्बन जो होते हैं वो इजीली शेप आपकी ले लेते हैं, है ना। तो कार्बन जो होते हैं, कार्बन में एक ये भी एडवांटेज रहता है, कार्बन टेक, क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं तो carbon take easily easily shape of commutator, shape of commutator.
ये कम्यूटेटर की शेप ले लेते हैं इजीली, है ना। तो एक ये भी एडवांटेज रहता है इनका कि ये जो है तो होते हैं कम्यूटेटर की सरफेस के अकॉर्डिंग जो है कार्बन के ब्रश इजीली शेप एब्जॉर्ब, अ, जो है ले लेते हैं। देखिए मेरा कहने का मतलब ये होता कि जैसे मान लिया ये जो ब्रशेज होते हैं, मैंने बताया था रेक्टेंगुलर शेप के होते हैं। कैसी शेप के होते हैं? रेक्टेंगुलर। तो जब नया ब्रश खरीदते हैं तो इस तरह का ब्रश होता है, जबकि कम्यूटेटर सरफेस जो होती है वो इस तरह की होती है, है ना। तो कम्यूटेटर चूंकि गोल होता है ना, कम्यूटेटर गोल होता, जबकि ब्रशेज जो होते हैं वो इस तरह की शेप के होते हैं, तो है ना। लेकिन चूंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होता है ना, जो ब्रश होता है ये बहुत ही सॉफ्ट होता, तो ये अगर आप इसे थोड़ी सी देर दस पंद्रह मिनट भी अब अगर आप इसको चलाएंगे तो इसकी शेप, मोटर को अगर आपने थोड़ी देर भी चला लिया तो इसकी स-, जो शेप होती है सॉफ्ट होने की वजह से ये बिल्कुल कम्यूटेटर वाली शेप ही ले लेती है। तो ब्रशेज जो है जैसे आप थोड़ी देर मोटर चलाएंगे तो जैसे ही कम्यूटेटर घूमेगा तो चूंकि कम्यूटेटर हार्ड होता, ब्रश सॉफ्ट होता, तो इस वजह से ये घिस घिसने के कारण ये इस तरह की शेप ले लेता है ना। और इस कंडीशन में पहली बात तो कांटेक्ट अच्छा मिलता, क्योंकि ये ब्रश है, ये ब्रश है और ये कम्यूटेटर सरफेस है। ये किसकी सरफेस है? कम्यूटेटर के। तो अगर आप देखते हैं कि अगर आपका जैसे हम थोड़ी देर मोटर चलाते हैं तो क्या होता है कि ये सॉफ्ट होने की वजह से ये कम्यूटेटर की जो सरफेस है उसी के अकॉर्डिंग, जो कि गोल है, उसी के अकॉर्डिंग ब्रश भी अपनी शेप बना लेता सॉफ्ट होने की वजह से, जिसकी वजह से इनका कांटेक्ट हमें अच्छा मिलता। देखो काफ़ी बड़े रीजन में हमें कांटेक्ट मिलता है ना। इस कंडीशन में हमें कांटेक्ट बहुत कम रीजन में मिलता, इस कंडीशन में हमें कांटेक्ट बहुत बड़े रीजन में मिलता, देखो इतने लंबे रीजन में। और इस कंडीशन में बड़े कांटेक्ट, बड़े रीजन में कांटेक्ट मिलने की वजह से, अच्छा कांटेक्ट मिलने की वजह से स्पार्किंग भी कम होती है। इस कंडीशन में स्पार्किंग इस जगह इस जगह हो जाती है, तो इस कंडीशन में स्पार्किंग कम होती है, तो लो स्पार्किंग इसमें होती है, है ना। तो ये भी एक एडवांटेज है कि कार्बन जो है, कार्बन के ब्रश बनाने से हमें क्या फ़ायदा रहता है। कार्बन एक सॉफ्ट मटेरियल होता है जिसकी वजह से वो कम्यूटेटर सरफेस की शेप में ही आ जाता कुछ देर यूज होने के बाद, और जिसकी वजह से इनमें कांटेक्ट हमें अच्छा मिलता कम्यूटेटर और ब्रश के बीच में, और स्पार्किंग कम होती है। तो, तो ये भी एक एडवांटेज रहता है ना। इसके अलावा अगर हम चौथा एडवांटेज देखें, चौथा एडवांटेज अगर हम देखें तो जो आपका कार्बन होता, वो एक सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होता है। कैसा मटेरियल है ये? सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल। तो ये भी एक एडवांटेज रहता है इसका कार्बन ब्रश का कि एक सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होता है ये। हम्म, कार्बन जो है वो एक सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होता है ना, यानी कि इसको किसी भी लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं होती। हम जानते हैं कि जब कम्यूटेटर घूमता है, ब्रश रुका रहता है, इनके बीच में यहाँ फ्रिक्शन होता है। इस जगह क्या होता है? इस जगह फ्रिक्शन। लेकिन अगर आप कार्बन ब्रश यूज देख कर, करेंगे तो आप देखेंगे कि कार्बन का ब्रश जो होता है, कार्बन बिल्कुल सॉफ्ट मटेरियल होता, बिल्कुल सॉफ्ट और सिल्की मटेरियल होता, यानी कि अगर आप इसे टच करेंगे तो आपको ऐसा एहसास होगा जैसा आपकी, आप टच भी नहीं कर रहे आप इसको, इतना सॉफ्ट मटेरियल होता, जिसकी वजह से क्या होता, इसे किसी भी एक्स्ट्रा लुब्रिकेंट मटेरियल की जरूरत नहीं, यानी कि किसी ऑयल या ग्रीस की इसको आवश्यकता नहीं होती। तो ये बेनिफिट रहता अगर आप कार्बन ब्रश यूज करते हैं तो कार्बन एक सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होता है ना, तो इसे किसी लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं होती। हम जानते हैं जहां भी दो पार्ट का फ्रिक्शन होता है ना, जहां भी दो पार्ट का फ्रिक्शन होता है, यानी कि ब्रश और कम्यूटेटर सरफेस का जहां फ्रिक्शन होगा, तो वहां जहां भी फ्रिक्शन वाले पार्ट होते हैं मशीनों में, वहां हमें किसी लुब्रिकेंट की आवश्यकता होती है, जैसे कि ऑयल, ग्रीस। तो इन सब की इसमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि एक सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल है। ये खुद ही इतना सॉफ्ट होता कि ये कम्यूटेटर की सरफेस को नहीं घिसता, यानी कि बहुत ज़्यादा, बहुत ही कम फ्रिक्शन करता है ये, है ना, यानी कि बिल्कुल फिसलता चला जाता है। यानी कि कम्यूटेटर जब घूमता है तो इसकी सरफेस पर फिसलता चला जाता है क्योंकि बिल्कुल सॉफ्ट होता है ना। तो ये भी एक एडवांटेज मिलता कि सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होता है, ठीक है, तो इसे किसी भी लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं होती। फिफ्थ, फिफ्थ अगर हम देखें तो जो कार्बन होता ये एक नेगेटिव रेसिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट वाला होता। कैसा होता? Negative resistance temperature coefficient, negative resistance temperature coefficient वाला होता है। कार्बन जो है था एक नेगेटिव रेसिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट वाला होता है, ठीक है ना। नेगेटिव रेसिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट किसे बोलते हैं भाई, है ना, नेगेटिव रेसिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट किसे बोलते हैं? तो नेगेटिव रेसिस्टेंस टेम्परेचर कोफिशिएंट का मतलब कि अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, जैसा हम जानते हैं कि भाई जो आपका कॉपर जो कम्यूटेटर सेगमेंट होता है, ब्रश होते हैं, इनके बीच में जब ये घूमता है कम्यूटेटर तो एक स्पार्किंग प्रोड्यूस हो जाती है। उस स्पार्किंग से इनका टेम्परेचर जो होता है ब्रशेज का वो बढ़ जाता। टेम्परेचर बढ़ने से रेसिस्टेंस इसका नेगेटिव यानी कि घट जाता।
और रेसिस्टेंस घटने से क्या होगा, ये इजीली करंट को कलेक्ट कर पाता है ना। जैसे कॉपर की बात करें तो copper positive resistance temperature coefficient वाला होता है, यानी कि धनात्मक प्रतिरोध ताप गुणांक वाला होता है। यानी कि अगर कॉपर का ब्रश यूज करते तो वो पॉजिटिव रेसिस्टेंट टेम्परेचर कोएफिशिएंट वाला होता है, यानी कि टेम्परेचर बढ़ने से उसका रेसिस्टेंस बढ़ जाता, रेसिस्टेंस बढ़ने से वो करंट को कम कलेक्ट करना शुरू कर देता है ना। जबकि कॉपर ब्रशेज में क्या फायदा, कार्बन ब्रशेज में क्या बेनिफिट है कि ये नेगेटिव रेसिस्टेंट टेम्परेचर कोएफिशिएंट वाले होते हैं, यानी कि हिंदी में कहते हैं ऋणात्मक प्रतिरोध ताप गुणांक। तो ऋणात्मक प्रतिरोध ताप गुणांक का मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेसिस्टेंस नेगेटिव यानी कि उल्टा, यानी कि वो घटेगा। तो जैसे ही इसका टेम्परेचर बढ़ता तो इसका रेसिस्टेंस नेगेटिव हो जाता, घट जाता है ना। और जिसकी वजह से कार्बन के ब्रशेज का रेसिस्टेंस घट जाने की वजह से हाई टेम्परेचर से स्पार्किंग से जो टेम्परेचर बढ़ता उस टेम्परेचर से इसका रेसिस्टेंस घट जाने की वजह से स्पार्किंग की कंडीशन में भी ये इजीली करंट को कलेक्ट कर लेता है, क्योंकि रेसिस्टेंस घटने से करंट इजीली कलेक्ट करेगा, है ना। तो आप समझ गए होंगे कि कार्बन ब्रश के ही यूज़ करते हैं, है ना। तो एक सिंपल से अगर हम इसको शॉर्ट में बात करें तो हम आ, क्या बता सकते हैं कि ब्रश की पहली बात बताई हमने कि ब्रश जो होते हैं वो स्टेशनरी पार्ट होता। दूसरी बात हमने करी कि जो ब्रश होते हैं वो कम्यूटेटर के सरफेस पर लगे रहते हैं, ब्रश होल्डर में फिट रहते हैं, और ये ज़्यादातर कार्बन के बनाए जाते हैं, एक सॉफ्ट मटेरियल के बनाए जाते हैं। सॉफ्ट मटेरियल कौन सा, जैसे कार्बन, है ना। तो कार्बन के बजाय, कॉपर के बजाय कार्बन के ब्रश क्यों बनाए जाते हैं ज़्यादातर, क्योंकि कार्बन के ब्रशेज के कई एडवांटेजेस होते हैं, है ना। जैसे कि हाई मेल्टिंग पॉइंट, सॉफ्ट होते हैं कंपेयर देन कॉपर, कॉपर के रेस्पेक्ट में कम सॉफ्ट होते हैं, जिसके कारण कम्यूटेटर सरफेस को कम घिसते हैं, ईजिली शेप ले लेते हैं। तो जैसे जैसी शेप कम्यूटेटर की होती है वैसी शेप ये थोड़े टाइम बाद, कुछ देर यूज़ करने के बाद वैसी शेप ले लेते हैं, जिसके कारण कॉन्टैक्ट अच्छा मिलता। इसके अलावा ये सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होते हैं, यानी कि किस, किसी भी लुब्रिकेंट की इसमें आवश्यकता नहीं होती, है ना। यानी कि लुब्रिकेंट से मतलब किसी ऑयल या ग्रीस की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि हम बेरिंग में जो बेरिंग यूज़ करते हैं उनमें हमें ऑयल या ग्रीस वगैरह लगा लगानी पड़ती है, लेकिन इसमें किसी भी लुब्रिकेंट मटेरियल की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि जहाँ भी फ्रिक्शन होते हैं, फ्रिक्शन जैसे बेरिंग में भी होते हैं, है ना। तो जो बेरिंग लगा रहता वहाँ पर भी शाफ्ट के ऊपर बेरिंग लगा रहता, वहाँ भी फ्रिक्शन होते हैं, वहाँ पर लेकिन हमें लुब्रिकेंट की ज़रूरत पड़ती है किसी, लेकिन यहाँ पर यहाँ पर हमें किसी भी लुब्रिकेंट के इनके बीच में ज़रूरत नहीं है, है ना। तो सेल्फ लुब्रिकेंट मटेरियल होते हैं क्योंकि सॉफ्ट होते हैं, तो ये इतने सिल्की और सॉफ्ट होते हैं कि ये कम्यूटेटर के सरफेस जो होते हैं, कम्यूटेटर जो होता है इनसे फिसलता चला जाता है और किसी भी लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं होती। इसके अलावा ये नेगेटिव रेजिस्टेंस टेम्परेचर कोएफिशिएंट रखते हैं, जिसके कारण टेम्परेचर बढ़ने से इनका रेजिस्टेंस नेगेटिव हो जाता, घट जाता। यानी कि जब स्पार्किंग की वजह से अगर इनका टेम्परेचर बढ़ भी जाता तो इनका रेजिस्टेंस घटने की वजह से ईजी ईजिली करंट को कलेक्ट करता रहता है ना।
तो ये इसके हमने ब्रश सिस्टम, ब्रश थोड़ा बताया, ब्रश और BRUSH GEAR के बारे में आज, है ना। तो आज इस लेक्चर में बस इतना ही, है ना। वीडियो देखने के लिए thank you, है ना।